अगर 2025 में घर बनाना है तो ये वीडियो देख लो, आपको लगभग आइडिया लग जाना है। Duplex घर बनाओगे या सिंगल स्टोरी ग्राउंड फ्लोर बनाओगे, सिर्फ कितना खर्चा आ जाएगा, कितना सीमेंट लगता है, सारा खर्चा आपको पता चल जाएगा। और साथ ही साथ मैं बताऊंगा ठेकेदार करके क्या क्या देता है। मतलब पहले एग्रीमेंट दिखाता हूं आपको। एग्रीमेंट क्या होता है, जिसमें लिखा होता है कि कितने रेट में वो काम करेगा और क्या क्या वो मटेरियल लगाने वाला है। उससे आपको हेल्प हो जाती है। ये सामने जो घर देख रहे हो Duplex घर है, इसी घर का खर्चा दिखाऊंगा आपको कि टोटल कितना खर्चा आया, क्या क्या मटेरियल लगा। और पहले एग्रीमेंट दिखा लेता हूँ, एग्रीमेंट देख लोगे, उसके बाद खर्चा देखना, फिर लास्ट में मैं बताऊंगा आपका किसी भी टाइप का घर है और इंडिया में आप कहीं भी रहते हो, आपको किस रेट में क्या क्या ठेकेदार करके देगा। पहले एग्रीमेंट देख लेते हैं।
देखो ये है हमारा एग्रीमेंट, इसी की हेल्प से आज हम करेंगे कैलकुलेशन। इसी से हमारा निकलेगा कि हमें कितना लगेगा मटेरियल, कितना पैसा खर्चा लगने वाला है, वो सब चीज़ें से यहाँ निकलने वाले हैं। देखो जो कंस्ट्रक्शन रेट हमने फिक्स कर लिया कि हमारा जो कंस्ट्रक्शन रेट रहेगा वो रहेगा ग्यारह सौ पचहत्तर रुपये, मतलब एक हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये ग्राउंड फ्लोर के लिए रहने वाला है और फर्स्ट फ्लोर के लिए रहने वाला है। ठीक है, प्लास्टर फिनिश लेवल तक, मतलब इसमें प्लास्टर तक करके देंगे, आपकी फिनिशिंग अलग है। मतलब ग्यारह सौ पचहत्तर रुपये रेट हमने फिक्स कर लिया। फिर मैं आगे सब कुछ बताने वाला हूँ। ग्राउंड फ्लोर का एरिया है अठारह सौ अस्सी स्क्वायर फीट और फर्स्ट फ्लोर का है अठारह सौ अस्सी स्क्वायर फीट और मोमटी जो ऊपर टॉप रहेगा एक सौ बीस स्क्वायर फीट वो रहने वाला है। क्लियर, यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। अभी हम बात करते हैं मटेरियल, जो हमारा मटेरियल है वो क्या क्या लगेगा ये भी मेंशन होना चाहिए। जो अल्ट्राटेक है, अल्ट्राटेक कंपनी का plinth beam and brick work में लगेगा, अल्ट्राटेक वेदर प्लस स्लैब में लगेगा, और स्टील जो हमारा लगेगा वो लगेगा टाटा टिस्कॉन का, ये लिखा हुआ है यहाँ, टाटा टिस्कॉन का स्टील हमारा लगने वाला है। कितने ग्रेड का, 550 एस डी। जो वुड फ्रेम लगेंगे वुडन के लगेंगे, साल कम साल जो साल का ब्रांड, ब्रांड नहीं सॉरी टाइप आती है, 2.5 इंच बाय 5 इंच का हमारा फ्रेम लगेगा। इलेक्ट्रिक फिटिंग एंकर एंकर की होगी, एस्ट्रल की पाइप्स होंगी, प्लिंथ बीम का साइज़, ये सब चीज़ें यहाँ मेंशन कर दी गई हैं, आपको मतलब इतना देखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, ये इसका रेशो, ये देखो, ये जो एग्रीमेंट है ये मैं पहले बता चुका हूँ आपको, इसलिए मैं आपको कंप्लीट नहीं बता रहा ये। और इसमें पूरा मैंने आपको बताया था कितनी इंस्टॉलमेंट में कैसे पैसे देंगे। हम कैलकुलेशन करते हैं अभी कि हमें खर्चा कितना आएगा वो कैसे निकालेंगे, यहाँ पूरा मेंशन है। अगर
सिंपल कैलकुलेशन है, कुछ नहीं है, देखते जाना, आप इजीली कैलकुलेट कर लोगे, आपका जितना भी एरिया होगा आप निकाल लोगे।
अठारह सौ स्क्वायर फीट हमारा नीचे का था, अठारह सौ स्क्वायर फीट ऊपर, मतलब Duplex घर था हमारा। आपका जितना भी एरिया होगा, आपका हजार स्क्वायर फीट होगा, दो हजार होगा, दस हजार होगा, टोटल करेंगे इन दोनों को हमारा हो गया छत्तीस सौ स्क्वायर फीट, ठीक है। कॉस्ट क्या थी वहां पे? कॉस्ट थी ग्यारह सौ पचहत्तर रुपए पर स्क्वायर फीट हमने पकड़ी हुई थी। तो मोस्टली यही आजकल ग्यारह सौ से बारह सौ रुपया पर स्क्वायर फीट आपका आरसीसी कंप्लीट हो जाता है पूरा। कोई भी लोकेशन है, कोई बोलता है इस एरिया में अलग होगा, इतना होगा, इतने पैसे होंगे, तो इंडिया में यही रेट चल रहा है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। प्लास्टर तक वो कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन उसके बाद फिनिशिंग का क्या, डोर, विंडो, आपकी बाथरूम की फिटिंग, टाइलिंग, तो उसका खर्चा भी निकालना है। तो उसका खर्चा हमारा अप्रोक्स पड़ता है छह पांच सौ से छह सौ रुपया पर स्क्वायर फीट। एक अच्छी क्वालिटी का, हर चीज अच्छी क्वालिटी की यूज हो जाएगी, उसमें कोई दिक्कत आपको नहीं रहने वाली है। तो उसमें अगर हम पकड़ें ग्यारह सौ पचहत्तर हमारा आरसीसी प्लास्टर तक हो गया था, फिर हमें डोर भी लगाने थे, सब कुछ लगाना था, तो टोटल पकड़ लिया हमने सत्रह सौ पचहत्तर पर स्क्वायर फीट, इसमें ऐड कर दिया छह सौ रुपया, मतलब हमारा जो घर कंप्लीट हो जाएगा पूरा, मतलब हमें पूरा पेंट करके सब कुछ दे दिया जाएगा सतारह सौ पचहत्तर रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। हमारा एरिया आया था छत्तीस सौ स्क्वायर फीट, थर्टी सिक्स हंड्रेड, तो टोटल करके आया ये, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर देना। अगर आपका यहाँ एरिया जितना मर्जी हो, रेट ये पकड़ लेना, मिल गया तिरसठ लाख नब्बे हजार रुपये हमारा उस Duplex के घर को बनाने का खर्चा आ रहा है। कितना? तिरसठ लाख, सिक्सटी थ्री लाख, मतलब अप्रोक्स चौसठ लाख रुपए हमारा लगेगा उस घर को बनाने में। छत्तीस सौ स्क्वायर फीट है ऊपर नीचे को लगा के। तो उसमें सीमेंट जो हमारा लगा वो लगता है अप्रोक्स टोटल जो कितना भी हमारा खर्चा होगा उसका सोलह परसेंट हमारा सीमेंट पे खर्चा जाता है। तो अप्रोक्स चौदह सौ चालीस बैग हमारे लग रहे हैं। कितने? चौदह सौ चालीस बैग। तो टोटल खर्चा कितना हुआ सीमेंट पे? दस लाख सैंतालीस हजार नौ सौ साठ रुपये हमारा सीमेंट पे खर्चा जा रहा है। और एक चीज मैं आपको एक और क्लियर कर दूं, अगर इसको सिंपल भाषा में सिंपल कैलकुलेशन के साथ वीडियो चाहते हो हाउस कंस्ट्रक्शन हजार स्क्वायर फीट, कमेंट करना, वीडियो आ जाएगी कल ही। सैंड, आपकी सैंड कितनी लगी? बारह पॉइंट तीन परसेंट हमारी सैंड लग रही है, ठीक है। तो उसका टोटल खर्चा कितना हुआ? अठहत्तर हजार सात लाख पचासी हजार नौ सौ सत्तर रुपये हमारी सैंड पे चला गया कंप्लीट। तो कितनी टन हमारी सैंड लगी? दो हजार नौ सौ सैंतीस टन हमारी सैंड लग गई है। एग्रीगेट पे कितना? सात पॉइंट चार हमारा उस पर खर्चा हुआ और सैंतालीस हजार अट्ठाईस छह सौ, मतलब चार लाख बहत्तर हजार आठ सौ साठ, सॉरी, तो इक्कीस इक्कीस अट्ठासी टन हमारी एग्रीगेट लग गया। स्टील कितना लगा? दो पॉइंट छह परसेंट लगता है हमारा, और अप्रोक्स चौदह मतलब चौदह मीट्रिक टन हमारा स्टील उसमें लग गया।
फिर फिनिशिंग की आइटम में अगर हम देखें तो इसमें पेंट आ गया, टाइल आ गई, ब्रिक आ गया, तो इसमें हमारा खर्चा गया दस लाख चौवन हज़ार तीन सौ पचास रुपये, जिसमें ब्रिक हमारी अट्ठाईस हज़ार आठ सौ लगी, पेंट हमारा अप्रॉक्स साढ़े छः सौ लीटर, और हमारा जो टाइल फिनिश वो था हमारा छियालीस हज़ार आठ सौ स्क्वायर फीट एरिया टाइल के लिए। फिटिंग में डोर, विंडो, प्लम्बिंग, इलेक्ट्रिकल और सैनिटरी चौदह लाख छप्पन हज़ार नौ सौ बीस रुपये हमारा फिटिंग में लग गया। ये एक अच्छी क्वालिटी का ब्रांडेड चीज़ें यूज़ की गई। अगर इसमें कम करोगे तो आपका पकड़ लो 400 से 500 रुपये पर स्क्वायर फीट आ जाएगा, और तो टोटल हमारा हो गया तिरसठ नब्बे। देखो अब मैं बताता हूँ आपको रेट, तीन किस्म के रेट बताऊंगा क्योंकि तीन किस्म के घर बनते हैं। कईयों को थोड़ा लग्जरी चाहिए तो लग्जरी का अलग रेट रहता है, थोड़े कईयों को चाहिए कि अच्छा हो, ब्रांडेड हो, सब चीज़ें सही हो। कईयों को चाहिए होता है बजट फ्रेंडली, जितना पैसा कम कर सके उतना कम। तो सब चीज़ें बताता हूँ। ये मैं ठेकेदार के रेट बता रहा हूँ, इसमें से 10-15% कम करोगे अगर खुद काम करवाओगे तो वो सस्ते में काम हो जाएगा, सारी डिटेल मिल जाएगी, बस एंड तक देखो आप।
तो जो रेट चल रहा है इस समय मैक्सिमम रेट है क्लास ए टाइप का घर अगर आप बनाते हो, मतलब जिसमें हम देखो पैसा कहाँ बचता है, स्ट्रक्चर में कोई नहीं पैसा बचता, आपका फिनिशिंग में पैसा बचता है। उसमें हम कम कर सकते हैं कि बाथरूम की आइटम कम लगा रहे हैं, कम इन द सेंस ब्रांड के साथ, वो आपको आगे पता चल जाएगा, ठीक है। क्लास ए का घर ये सामने रहा अठारह सौ पचास रुपए पर स्क्वायर फीट। अभी मैं बताता हूं 1850 ये कॉन्ट्रैक्टर के प्रॉफिट के साथ, किसी कॉन्ट्रैक्टर को अगर आप देते हो, अगर खुद से ये घर बनाते हो आप, क्लास जो ए है, ए कौन सा, मतलब नॉर्मल क्वालिटी का मैं घर लेके चल रहा हूं, क्लास ए का अगर खुद से बनाते हो 1500 से 1600 रुपए पर स्क्वायर फीट आपका खर्चा आता है। बाकी आप कॉन्ट्रैक्टर को काम दे रहे हो, उसमें भी कुछ अपनी रोजी रोटी चलानी है और थोड़ा बहुत पैसा वो भी कमाएगा, तो वो इस हिसाब से अपना रेट डालते हैं। तो 1850 वो चल रहा है। अगर 1000 स्क्वायर फीट का घर बनाते हैं तो कुछ साढ़े अठारह लाख रुपया आपका खर्चा आएगा। आगे मैं बताऊंगा कि क्या देगा वो साढ़े अठारह लाख रुपए में। फिर साथ में जो क्लास बी का घर है, थोड़ी क्वालिटी अच्छी कर देते हैं घर की, ब्रांड थोड़े अच्छे अच्छे यूज करते हैं, आगे पता चलेगा कौन से ब्रांड है। फिर ये अगर 1000 स्क्वायर फीट का घर बनाते हो तो कुछ 20 लाख रुपए आपका खर्चा आ जाएगा। फिर क्लास सी का घर, मतलब टॉप क्लास का एक जो आगे जिसमें बहुत अच्छी चीजें हम Duplex बना रहे हैं, काफी अच्छे ब्रांड यूज कर रहे हैं, आगे पता चल जाएगा रेट में मिलता क्या है। तो ये कुछ आपका कितना इक्कीस लाख पचास हजार रुपए में घर रेडी हो जाएगा। तो ये हो गया बेसिक आपको होता है, मतलब ये जो रेट आपके चल रहे हैं आपके एरिया में सौ डेढ़ सौ रुपया आगे पीछे होगा, बाकी नॉर्मल पूरे इंडिया में मोस्टली ये रेट चल रहे हैं। अगर खुद से घर की कंस्ट्रक्शन हुआते हो तो सौ डेढ़ सौ रुपया कम पकड़ के चलो आप। अभी देखते हैं, सबसे पहले देखेंगे जो क्लास ए का घर है उसमें क्या मिलेगा, फिर बी में और फिर सी में। देखो ये आ गया हमारा क्लास ए का, ये ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक देखना है आपको, ये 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 एरिया देखना है आपको। उस साइड वाला ये रहने दो अभी, ये बाद में दिखाता हूँ। देखो सीमेंट आपका यहाँ लगेगा अगर आप 18 लाख रुपए में घर बनाओगे, बिरला शक्ति और बिरला ए वन, मतलब आप कोई भी अच्छी, क्योंकि ये नॉर्मल रेट, ये सीमेंट का ये रेट क्या चल रहा है, तीन सौ, साढ़े तीन सौ स्टार्ट होता है, चार सौ की रेंज में अच्छा सीमेंट मिल जाता है। स्टील यहाँ कामधेनु यूज होगा, तो अगर आप खुद से घर बनाते हो आप टाटा का लगा सकते हो। वॉल जो होगी छः इंच की और चार इंच की रहेगी, मतलब यहाँ लाल ईंट यूज नहीं करी जा रही है, क्योंकि ये जो रेट है ये है मतलब हाई सिटीज़ के, जैसे बेंगलोर, मुंबई, चेन्नई वगैरह ऐसी सिटीज़ के हैं, तो यहाँ ये रेट आपको ज़्यादा दिखेंगे और चीज़ें कम मिलेंगी, लेकिन इस रेट में आप अच्छी ब्रिक भी लगा सकते हो। सैंड एम सैंड यूज़ होने वाली है, प्लास्टिंग सैंड के लिए पी सैंड यूज़ होने वाली है। फिर आपका एग्रीगेट आ गया, देखो, और देखो इसमें मेंशन होता है कि आपको मिलेगा क्या, मेन डोर जो रहेगा वो टीक वुड का फ्रेम रहेगा, पाँच इंच बाई चार इंच का शटर उसका रहेगा, बत्तीस एम एम वो रहेगा, मतलब लगभग पच्चीस हज़ार रुपये तक का आप दरवाज़ा लगा सकते हो अपने घर में। जो पूजा रूम का रहेगा वो आपका अठारह हज़ार रुपये तक का दरवाज़ा लगा सकते हो। बाकी बेडरूम के जो भी दरवाजे रहेंगे वो सात हज़ार रुपये तक लगेंगे। तो इस तरीके से ये रेट होता है डिसाइड। जो भी टॉयलेट डोर फिटिंग होगी, देखो उसमें छः हज़ार रुपये का दरवाज़ा लगेगा। विंडो जो भी आपकी रहेंगी वो आप यूपीवीसी की लगने वाली हैं और पाँच एम एम का ग्लास रहेगा और मैक्सिमम तीन सौ अस्सी रुपये पर स्क्वायर फीट उसका खर्चा रहेगा। फ्लोरिंग की जो टॉयल है वो साठ रुपये पर स्क्वायर फीट वाली, मतलब दो बाई चार की टाइल लगा सकते हो। डेडो टाइल जो दीवार पे लगेगी वो चालीस रुपये पर स्क्वायर फीट वाली टाइल लगा सकते हो। ये आपके क्लास ए की घर की बात हो रही है। क्लास ए यहाँ कौन सी बात हो रही है? क्लास ए जो थोड़ा मतलब कम क्वालिटी वाला है, ठीक है। और स्टेयर केस की रेलिंग वो लगेगी आपकी एमएस की, लेकिन यहाँ 304 नहीं लिखा है, 304 ग्रेड की लगने वाली है। विंडो ग्रिल वो लगेगी आपकी 12 एम एम की एमएस रॉड की, ठीक है। टाइल बालकनी और पार्किंग की टाइल चालीस रुपये पर स्क्वायर फीट वाली। इंटरनल का पेंट रहेगा बिरला एशियन का, दो कोड पुट्टी रहेगी, दो कोड ट्रैक्टर इमल्शन रहेगा। और एक्सटीरियर में पेंट रहेगा आपका ए और एशियन का, एमएस और वुड पेंट जो भी आपका देखो लकड़ी पे पेंट होगा, पूजा रूम हो गया, विंडो हो गया, वहां पे ये किया जाएगा। किचन की जो स्लैब रहेगी यहाँ पे मॉडल किचन बना के नहीं मिलने वाली है। तीस एम एम का ग्रे ग्रेनाइट लगाया जाएगा एक सौ साठ रुपये पर स्क्वायर फीट वाला। जो किचन की बेसिन है एक नग, मतलब जो सिंपल बाउल वाली रहती है तीन हज़ार रुपये तक लगाई जाएगी इस रेट में। बाथरूम असेसरीज दो बीस हज़ार रुपये की सारी एसेसरीज, सीट उसमें जो भी लगाना है आपको, मिरर लगाना है, बीस हज़ार रुपये में सारा आना चाहिए, उसके पाइप्स, उसके नलके। प्लम्बिंग और फिटिंग एस्टर और आशीर्वाद का किया जाएगा। ओवरहेड टैंक भी आपको लगा के दिया जाएगा जो सात रुपये पर लीटर के हिसाब से होगा, ठीक है, गंगा या कावेरी का। इलेक्ट्रिकल वायर जो फायर प्रूफ रहती है फिनोलेक्स की वो लगाई जाएगी। स्विचेस आपके कौन से होंगे, वो होंगे आपके हाईफाई या जीएम। इससे आपको ब्रांड का भी आइडिया लग रहा है कि इस रेट में आप ए ब्रांड लगा सकते हो। वाटर प्रूफिंग के लिए डॉक्टर फिक्सिट का यूज़ किया जाएगा। जो भी आ, पानी की टंकी बनाई जाएगी, छः इंच ब्लॉक किया जाएगा उसमें, और दस हाइट कितनी रहने वाली है, दस फुट अंदर अंदर, और प्लिंथ से प्लिंथ बीम कितना रोड से उठेगा, डेढ़ फीट, ठीक है, इस हिसाब से ये मेंशन होता है। अभी हम बात करते हैं जब हम इस, इस यहाँ जाते हैं, ये वाला रेट देते हैं, मतलब इसमें घर बनाते हैं ये वाला, ठीक है, इसमें हमने 2000 दे रहे हैं, यहाँ पे हम इससे डेढ़ सौ रुपया ज़्यादा दे रहे हैं। देखो ये रेट जो चीज़ अठारह सौ पचास था, जैसे मैंने कहा खुद से घर बनाओगे ये रेट आपका 1600 होगा और इससे अच्छे ब्रांड आप लगा सकते हो। ये फायदा होता है खुद के घर का, बस आपको नॉलेज नहीं होता है, इसलिए कॉन्ट्रैक्टर को काम देते हैं। कॉन्ट्रैक्टर को नॉलेज है कि कैसे घर बनाना है और उसको पता है कि कौन सी चीज़ कहाँ यूज़ करूंगा तो मेरे पैसे बचेंगे, उस हिसाब से ये मेंशन होता है। तो यहाँ डेढ़ सौ रुपये अगर ज़्यादा दोगे तो आपको ज़्यादा क्या मिलेगा मैं बताता हूँ। डेढ़ सौ रुपये ज़्यादा देने से आपका बढ़ेगा क्या, एक तो यहाँ देखो फिनिशिंग की आइटमें बढ़ी, मैंने क्या कहा आपका जो ब्रिक है वो सब चीज़ें सेम रहती हैं घर में, स्ट्रक्चर से कोई खिलवाड़ नहीं कर रहा है। फिनिशिंग में आपका पैसा लगता है, इस पे वीडियो आएगी जल्द की फिनिशिंग में कैसे कितना पैसा लगेगा। जहां हमारा 1850 में 25,000 का दरवाजा था, यहाँ 30,000 का हो गया, यहाँ 18,000 का था, यहाँ 22,000 का हो गया, यहाँ 7,000 रुपये के दरवाजे से यहाँ 8,000 रुपये का हो गया, यहाँ 6,000 का था, यहाँ 7,000 रुपये का हो गया। और यहाँ पे जो विंडो है, क्योंकि क्वालिटी आती है, यूपीवीसी की क्वालिटी होती है, तो यहाँ चार सौ रुपये पर स्क्वायर फीट कर दी। यहाँ फ्लोरिंग में साठ था, अस्सी कर दिया, बाथरूम में टाइल चालीस थी, यहाँ पैंतालीस कर दी। तो जो ये थी स्टेयर केस के ग्रेनाइट था, वो यहाँ अस्सी वाला था, यहाँ नब्बे वाला कर दिया। तो इस तरीके से रेट बढ़ता है और आपका फिनिशिंग की आइटम बढ़ती जाती है। देखो सामने पूरा, ठीक है। और फिर हम बात करते हैं अच्छी क्वालिटी का, अगर हम रेट किसी को देते हैं तो उसमें हमारा दरवाजे का देखो रेट क्या हो गया, यहाँ तीस हज़ार था, यहाँ पैंतीस हो गया, यहाँ बाईस था, पच्चीस हो गया। ये इस हिसाब से आपका रेट बढ़ता जाता है। अगर आप जितना पैसा उतना, मतलब वही होता है ना, जितनी चीनी डालोगे उतना मीठी चाय होगी, तो वही चीज़ है, जितना पैसा डालोगे। बस मेन मकसद क्या था बताने का आपको कि रेट जो चल रहे हैं मैक्सिमम रेट यही चल रहे हैं इस हिसाब से। और अगर आप खुद से घर बनाते हो या लोकली एरिया में अगर आप यूपी में इस समय हो तो सोलह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से ये आपको चीज़ें मिल जाएंगी। और यहाँ पे ये आपको मिल जाएंगी सत्रह सौ और अठारह सौ में ये आपको मिल जाएगा। तो ये रेट डिफरेंस होता है पॉश सिटी का और नॉर्मल जो घर की कंस्ट्रक्शन करते हैं। अभी अगर आप वीडियो चाहते हो कि अगर खुद से घर की कंस्ट्रक्शन करवाते हैं कितना खर्चा आएगा या क्या-क्या मटेरियल लगा सकते हैं, उस पर मैं वीडियो ले आऊँगा, लेकिन उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबा लेना।